आज मैं सिंपल वैनिला कापकेक बना रही हूं, जो बच्चों को बहुत ज्यादा पसंद होता है, स्कूल ता भी बंद है, पर स्कूल के लांच बोक्स में भी इसको आप दे सकते हो, तो चलिए शुरू करते हैं, केक के लिए पहले मैदा को रेडी कर लेते हैं, मैं यहां टी स्पून का मेजरमेंट है, वन टी स्पून मुझे वेकिंग पाडर यहां डालना है, इसलिए दो बार डाल रही हूं, अब यह ड्राइ इंग्रेडियन्ट को अच्छी तरह से चान लेती हूं, इसे आप साइड में रख देती हूं, हाप काप मैं यहां चीनी ले रही हू अब इसके अंदर हाप काप ओयल डाल रही हूं, यह हुआइट ओयल है, इसके जगह आप मिल्टेड बाटर भी डाल सकते हो, वान एट कप दूध है, यह वाम दूध है, लिउक वाम दूध है, वान टी स्पून भैनिला एसेंस डाल रही हूं, और तीन अंडा डालूंगी, यह भी रूम टेंपरे चारपी है, फ्रीज से डाइरेक्ट लाके, अगर आप केक बनाने के लिए अंडा यूज करोगे, तो केक कभी भी आपका फूलेगा नहीं, तो पहले अंडा डाल लेती हूं मैं, अब घड़ी सामने रखके, मैं इसको पूरा दो मिनिट चान करूंग और मैदा का जो ड्राइ बना के रखी थी, उसे थोड़ा थोड़ा करके डाल के, मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूं, बाकी भी डाल देती हूं, एक पिंच नमक डालती हूं, और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूं, जब भी कोई मीठा चीज बनाना हो, उस जो mold है इसे थोड़ा सा grease कर लेती हूँ, अगर आपके पास cupcake का mold नहीं है, तो घर में कोई भी metal का जो कटोरी होती है, उस कटोरी में डाल के भी आप cupcake बना सकते हो, अब mold का हर एक खाने को मैं two-third portion batter से भरती हूँ, पूरा नहीं भरना, इसे थोड़ा सा tap कर देती हूँ, अगर कोई air bubbles अंदर फसा हुआ है, तो निकल जाएगा, अब इसे preheat oven में 180 degree centigrade में 15 minutes तक bake करती हूँ, मेरे पास ये कटोरा सेप का दो mold भी है, इसे मैंने grease करके रखा, जो batter बच गया, उसको मैं इन दोनों कटोरों में डाल देती हूँ, second batch में इसे bake कर लूँगी, मेरा फास्ट बेच का केक बनके तयार है, अब ये दोनों कटोरा को भी मैं डाल देती हूँ, same होई 180 degree centigrade में 15 minutes मेरा दो काटरों में जो केक बनाने के लिए दिया था ये भी बन गया, दोनों mold में ही बहुत अच्छी फूली है मेरा केक, अब इसे demold कर लेते हैं, साइड से थोड़ा सा चकू लगाके इसे निकाल लेते हैं, देखिए कितनी अच्छी बनी है, बच्चे के तो बहुत फेबरीट होती है ये, ये भी बहुत सुन्दर बनी है, साइड में थोड़ा सा डिजाइन भी बनाएं, बिल्कुल सिंपल वे में कापकेक बनके तयार है, अगर अच्छी लगी मेरी रेसिपी, तो मेरे चानल को लाइक से और सब्सक्राइब करना भूलेगा नहीं, अपना ओपिनियन मेरे साथ से आर जोरूर कीजिएगा, ठैंक्स प्रेंट, टाइम निकल के मेरे वीडियो देखने के लिए, मेरे साथ बने रहिए, सिंपल वे में घर में मैं खाना बनाती हूँ, जो अच्छा लगता है, मैं आपको साथ सेर करती हूँ, तो आज ही हाँ तक ही, मिलते हैं कोई और एक रेसिपीज के साथ, बाई, हैबे गुट दे।